नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel SHIKSHA SAKHA पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आदर्श जीवन मूल्य प्रथमा कक्षा छः, सात व आठ का अध्याय पंद्रह। अध्याय का नाम है विनम्रता जीवन का वास्तविक आभूषण। इस वीडियो में हम इस पाठ को पढ़ेंगे और इसके प्रश्न अभ्यास करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको पाठ चौदह न उकताएँ न घबराएँ पाठ के प्रश्न अभ्यास करवाए थे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट में सब्जेक्ट वाइज लिस्ट डाली हुई है। आप जिस भी सब्जेक्ट के लेसन को देखना चाहते हैं मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो चलिए पाठ की शुरुआत करते हैं। अर्जुन के जीवन में स्वाभिमान के अनेक प्रसंग मिलेंगे, लेकिन अभिमान कभी नहीं, कभी कहीं नहीं। यही जीवन का उज्जवल पक्ष है जिसे ध्यान में रखना आवश्यक है। राष्ट्रीय, सांस्कृतिक, पारिवारिक गौरव की परंपराओं के प्रति दृढ़ रहना, उस स्थिति में कोई समझौता नहीं, यह हमारा स्वाभिमान बना रहना अच्छा है। लेकिन साथ में गुरुजनों, बड़े बुजुर्गों के प्रति विनम्रता यह अत्यंत आवश्यक है। विनम्रता किसी भी प्रकार से दुर्बलता नहीं, अपितु ये तो जीवन का वास्तविक श्रृंगार है। सत्य यह है कि अहंकार जीवन का प्रदूषण है और विनम्रता आभूषण। यूं तो अर्जुन के जीवन में विनम्रता के अनेक उदाहरण हैं, लेकिन एक छोटा सा प्रेरक प्रसंग देखें। पांडवों का बारह वर्ष वनवास के पश्चात एक वर्ष का अज्ञातवास भी पूरा होने को है। दुर्योधन को यही चिंता है कि अज्ञातवास से पूर्व पांडव कैसे पहचान लिए जाएं, ताकि फिर से वनवास प्रारंभ हो जाए। स्वार्थी एवं अहंकारी व्यक्ति की सोच भी वैसी ही बनती चली जाती है। कुत्सित घृणित भाव विचार और उसके अनुरूप ही व्यवहार सामने आता है। दुर्योधन ने पितामह और आचार्य द्रोण को विराट राजा के यहाँ पांडवों के छिपे होने की आशंका से पितामह भीष्म और आचार्य द्रोण को उकसाया। युद्ध का उद्घोष हुआ। एक ओर भीष्म, द्रोण, कर्ण, दुर्योधन, दूसरी ओर उनके सामने विराट राजा का पुत्र उत्तर और वेश बदले हुए बृहन्नला के रूप में अर्जुन। किसी ने नहीं पहचाना, लेकिन अर्जुन तो पहचान ही रहा था कि सामने पितामह भीष्म और आचार्य द्रोण हैं। अर्जुन ने धनुष उठाया, प्रत्यंचा चढ़ाई और प्रथम बाण उनके चरणों के पास गिराया और दूसरा बाण कान के पास से होकर निकला। अभिप्राय स्पष्ट था। प्रथम बाण से अर्जुन ने युद्ध की भाषा में प्रणाम निवेदित किया और दूसरे बाण से उनका कुशल क्षेम पूछा।
पितामह ने अर्जुन द्वारा ऐसे समय में भी मर्यादा के रक्षण और सम्मान के भाव को समझा। हम विरोधी पक्ष में युद्ध के लिए आए हैं तो भी अर्जुन प्रणाम भेज रहा है। इस भाव ने पितामह को विवश कर दिया अर्जुन के लिए विजयी होने का आशीर्वाद देने हेतु। धनुष उठाकर जो प्रथम बाण छोड़ा, वह अर्जुन के सिर के ऊपर से निकला। इसे प्रणाम का परिणाम कहें या विनम्रता का उपहार, विपक्ष में खड़े गुरुजन और बड़ों से आशीर्वाद खींच लिया अर्जुन ने, जबकि पक्ष में रहने पर भी दुर्योधन कभी मन से उनका आशीर्वाद नहीं ले पाया। दैवीम भी जातो असि पांडवः। गीता अध्याय सोलह श्लोक पाँच। सरलार्थ, देवी संपदा मुक्ति के लिए और आसुरी संपदा बांधने के लिए मानी गई है। इसलिए हे अर्जुन, तू शोक मत कर, क्योंकि तू दैवी संपदा को लेकर उत्पन्न हुआ है। दैवी संपदा का आभूषण है विनम्रता, जो मुक्ति अथवा सफलता का आधार बनती है, जबकि आसुरी संपदा मनुष्य को अभिमान की अकड़न में बांधे रखती है। जैसा दुर्योधन के जीवन में अर्जुन के लिए महान आश्वासन और हम सब के लिए महत्वपूर्ण प्रेरणा, चिंता मत कर पार्थ, क्योंकि तू दैवी संपदा से उत्पन्न हुआ है। अब हम इस पाठ के प्रश्न अभ्यास करेंगे। पहला प्रश्न है, गुरुजन एवं बड़ों के प्रति हमारा व्यवहार किस प्रकार का होना चाहिए? उत्तर, गुरुजनों एवं बड़ों के प्रति हमारा व्यवहार विनम्रता वाला होना चाहिए। प्रश्न दो, हमारे जीवन का वास्तविक श्रृंगार क्या है? जीवन का प्रदूषण किसे कहा जाता है? उत्तर, हमारे जीवन का वास्तविक श्रृंगार विनम्रता है, अहंकार जीवन का प्रदूषण है। प्रश्न तीन, अज्ञातवास में अर्जुन को किस रूप में युद्ध करना पड़ा? उत्तर, अज्ञातवास में अर्जुन को बृहन्नला के रूप में युद्ध करना पड़ा। प्रश्न चार, युद्ध भूमि में अर्जुन ने अपने बड़ों का पहले बाण से निवेदन और दूसरे बाण से उनकी कुशलता पूछी, उन्हें मारा क्यों नहीं? उत्तर, अर्जुन ने अपने से बड़ों को मारा इसलिए नहीं क्योंकि अर्जुन का स्वभाव विनम्र था, वह बड़ों से आशीर्वाद लेना चाहता था। प्रश्न पाँच, हमें विपरीत परिस्थितियों में भी अपने गुरुजनों एवं बड़ों का मान सम्मान क्यों करना चाहिए? उत्तर, हमें विपरीत परिस्थितियों में भी अपने गुरुजनों एवं बड़ों का मान सम्मान इसलिए करना चाहिए क्योंकि हमें उनसे आशीर्वाद मिलेगा, प्यार मिलेगा। प्रश्न छः, युद्ध भूमि में पितामह ने अर्जुन को मारने के स्थान पर आशीर्वाद क्यों दिया? पाठ के आधार पर स्पष्ट करो।
उत्तर, युद्ध भूमि में पितामह ने अर्जुन को उसकी विनम्रता के कारण आशीर्वाद दिया। तो यहाँ पर हमारा पाठ पंद्रह का अभ्यास का कार्य पूरा हो गया है। अगली वीडियो में मैं आपको पाठ सोलह कर्म ही पूजा पाठ के प्रश्न अभ्यास करवाऊंगी। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.